नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SK job alert में। इस चैनल पे आपको रोजाना गवर्नमेंट जॉब से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दी जाती है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं आज की ताज़ा अपडेट। दोस्तों PGI Rohtak में लेटेस्ट रिक्रूटमेंट आई है, ठीक है जी। तो इस वीडियो को दोस्तों आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको PGI Rohtak में लेटेस्ट भर्ती के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके, भाई कैसे आप फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी, कितनी पोस्ट आई है और कितने आपके पर मंथ सैलरी दी जाएगी, क्या आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है। और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मैं लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों बिना समय वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं आपके एडवर्टाइजमेंट के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आया हुआ है। Pandit Bhagwat Dayal Sharma university of health science Rohtak, ठीक है जी। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हो U H S R oblique recruitment oblique seven oblique twenty twenty, ठीक है जी। और आपके फॉर्म की क्लोजिंग डेट रहेगी आपकी तेईस नवंबर दो हज़ार बीस। तो ये आप देख सकते हो आपकी एडवर्टाइजमेंट आई हुई है। इसके अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं आपके क्या क्या कौन कौन सी पोस्ट आई हुई है, ठीक है जी। तो फर्स्ट बात करते हैं, फर्स्ट पोस्ट का नाम आपका असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है जी। और एज लिमिट मांगी गई आपकी पच्चीस से पचपन साल तक की। और कैटेगरी वाइज पोस्ट की बात करें तो आपकी पोस्ट आएगी एक, वो है जनरल कैटेगरी के लिए है। और बात करते हैं नेक्स्ट आपका सैलरी कितनी दी जाएगी आपको पर मंथ, तो ये आपके पर मंथ रहेगी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ सैलरी दी जाएगी। नेक्स्ट बात करें हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की, तो फर्स्ट में इसमें मार्क आपका M B B S from an M C I recognise permitted college और यूनिवर्सिटी, ठीक है जी, यानी कि आपने एम बी बी एस कर रखी हो। नेक्स्ट में आपका M D microbiology from an M S M C I recognise permitted college और यूनिवर्सिटी। और थर्ड में आप one year post graduate experience from an M C I recognise permitted college और यूनिवर्सिटी, ठीक है जी। तो ये आप देख सकते हो इसमें आपके फर्स्ट आपके असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आपकी एम बी बी एस की क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए, साथ में आपका वन ईयर आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब चलते हैं आपके सेकंड की तरफ। सेकंड आपकी आई है नेम ऑफ पोस्ट आपका डेमोस्ट्रेटर, ठीक है जी। इसमें आपकी एज लिमिट मांगी गई है बाईस से चालीस साल। इसमें भी आपकी वन पोस्ट आई हुई है, वो भी है जनरल कैटेगरी के लिए। सैलरी की बात करें तो सैलरी इसमें आपकी नब्बे हज़ार रुपये आपको पर मंथ दी जाएगी। नेक्स्ट बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इसमें भी आपको एम बी बी एस या फिर एम डी माइक्रोबायोलॉजी से आपकी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है जी। ये आप देख सकते हैं। तो आप इसमें देख लीजिए आपकी दो वैकेंसी आई हुई थी जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है जी। सैलरी हो चुकी है आपकी और यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात। अब चलते कुछ टर्म एंड कंडीशंस दे रखी है।
तो ये आप देख सकते हैं, ये आपकी रहेगी आउटसोर्सिंग पॉलिसी के थ्रू है, ठीक है जी, यानी कि आपके कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी। ये मिनिमम आपकी सिक्स मंथ्स तक रहेगी, उसके बाद में इसको आगे एक्सटेंड किया जा सकता है, ठीक है जी। और नेक्स्ट बात करें इसमें आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बाद में आपके आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट साथ में अटैच करके सेंड करने हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पे ऊपर चलते हैं थोड़ा सा, ठीक है जी। तो आपको सबसे पहले मैंने बता दिया आपके पोस्ट, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, सैलरी और कैटेगरी और कितनी पोस्ट है। अब बात करते हैं आपको कैसे डॉक्यूमेंट को सबमिट करवाना है, जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, ठीक है जी, और परमानेंट रजिस्ट्रेशन विद एमसीआई या state medical council, date of proof, ठीक है जी, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ, आपके यूजी और पीजी के डिग्री, डिप्लोमा सर्टिफिकेट और जो अपने एडिशनल कोई भी प्राइज जीत रखा है या मेडल, ठीक है जी, वो सारे आपको डॉक्यूमेंट विद फोटोकॉपी आपको जाना है office of the deputy registrar recruitment and establishment branch, Pandit Bhagwat Dayal Sharma university of health science Rohtak, ठीक है जी। और ये आपको सबमिट करवाने तेईस नवंबर 2020 को शाम के पाँच बजे तक, ठीक है जी। तो ये आप देख सकते हो, ये आपका एड्रेस रहेगा जहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपने सबमिट कराने हैं, बाय पोस्ट से कराओ चाहे स्पीड पोस्ट से, ठीक है जी। तो ये आपको इसमें एड्रेस दिया हुआ है। अब चलते हैं, आपके कुछ टर्म एंड कंडीशंस दे रखी हैं। जब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा तो आपको ये डॉक्यूमेंट बता रखे हैं, original document along with one set of self attested copies to be proceed in the time of document verification और इंटरव्यू के टाइम में, ठीक है जी। जो आपने ऊपर डॉक्यूमेंट लगाए वो सेम आपको है ओरिजिनल और साथ में आपको फोटो कॉपी साथ में लेके आने, ये इसका दे रखा है भी कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेके आने हैं, ठीक है जी। अगर यदि कोई कैंडिडेट गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर में कहीं पे भी अपना अगर जॉब कर रहा है तो उसे नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट बनवा के लेके आना है, ठीक है जी। मेन बात ये थी आपकी। और ये आप देख सकते हो एडवर्टाइजमेंट आपकी आई हुई थी। अब बात करते हैं आपके मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी, ठीक है जी। इसमें आपका अगर ज़्यादा कैंडिडेट हुए तो आपका इसमें रिटन एग्जाम होगा, अगर आपके कम कैंडिडेट हुए तो आपका इसमें डायरेक्ट आपके एजुकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अनुसार आपकी इसमें मेरिट लिस्ट बनेगी। तो मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी इसमें पूरी डिटेल दी हुई है। इसमें आपके फर्स्ट में आपके अंडर ग्रेजुएट जो भी आपने डिग्री सर्टिफिकेट कर रखा है, ठीक है जी, उसके आपके मार्क्स मिले आपके पंद्रह मैक्सिमम नंबर मिलेंगे। एक्स्ट्रा अटैम्प्ट्स के मिलेंगे आपको आठ मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट में आपको अगर आपने कोई मेडल जीत रखा है, ठीक है जी, कोई प्राइज़ जीत रखा है तो आपके मैक्सिमम इसमें फोर मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट आप अगर पोस्ट, पोस्ट ग्रेजुएट यानी पीजी कर रखा है आपने तो उसके आपके बत्तीस सॉरी ट्वेंटी फोर मार्क्स मिलेंगे मैक्सिमम। नेक्स्ट अगर रिसर्च पब्लिकेशन यानी आपका कोई जर्नल पब्लिश हुआ है या फिर आप इसमें आप देख लीजिएगा, ठीक है जी, कोई बुक पब्लिश हुई इंडियन फॉरेन बुक्स, तो इसमें आपको मैक्सिमम दस दस मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट में आपका पेपर का है, इसमें फाइव मार्क्स मिलेंगे। और एक्सपीरियंस की बात करें तो मैक्सिमम एक्सपीरियंस आपका के आपको सिक्स मार्क्स मिलेंगे, ठीक है जी। तो इस तरह से आप देख सकते हो आपका इसमें तो कंप्लीट आपका और आपका इंटरव्यू इसमें पच्चीस मार्क्स का रहेगा, यानी एक बार सेवेंटी फाइव आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी और ट्वेंटी फाइव पच्चीस मार्क्स आपके रहोगे इंटरव्यू के, यानी कि आपका जो टेस्ट रहेगा आपका हंड्रेड मार्क्स में से जो आपके मेरिट लिस्ट में आएंगे उसे इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है जी। ये थी आपकी पोस्ट ऑफ असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। नेक्स्ट जो आपकी एडवर्टाइजमेंट आई थी आपके डेमोस्ट्रेटर के लिए, तो इसमें आप ये देख सकते हो सेम प्रोसेस इसमें दे रखा है। जो आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के मार्क्स ऐड होंगे, एक्सपीरियंस के हो गए, एक्स्ट्रा करिकुलम के रहेंगे, ठीक है जी। और इसमें आपका इंटरव्यू रहेगा, इसमें आपका पंद्रह नंबर का, यानी कि आपका पिचासी का आपका एजुकेशन और क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के होंगे और आपके पंद्रह नंबर का आपका इंटरव्यू रहेगा। जो आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपके बनेगी हंड्रेड मार्क्स में से, ठीक है जी। तो इस तरह से आप देख सकते हो आपकी केवल दो पोस्ट आई हुई थी वो PGI Rohtak के लिए, ठीक है जी। आप देख सकते हो सैलरी भी आप इसमें अच्छी दी हुई है, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये है एज फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, और डेमोस्ट्रेटर के लिए आपके नब्बे हज़ार रुपये पर मंथ, ठीक है जी। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में इसे ज़रूर शेयर करें, और जो मेरे दोस्त इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशन से जुड़ी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।